भारतिय अंतराश्टिय व्यपार मेले की रौनक बढ़ती जा रही है क्योंकि 26 नमंबर लोग सोचते हैं कि 27 नमंबर को खत्म हो जाएगा इसलिए मेले को जरूर से जरूर देख ले और 27 नमंबर के ये ट्रेड फियर 2022 साठे चार वजे संपन्न हो जाएगा ये नोट कर लिए तो 26 नमंबर को ये भीड जो है एक रेला की तरह आ रही है और लोग मुसकान के साथ इस मेले को देखना चाहते हैं और महिलाएं भी काफी संख्या में इस मेले में आ रही है ये आजादी का अमरित म होत्सों के दर्मियान मेला लगाया जा रहा है इंडिया ट्रेड प्रमोशन और्गनाइजेशन द्वारा तो यहां तो लगता है कि आधी अबाधी जो है वो इस मेले को देखने के लिए उत्साह के साथ आ रही है क्योंकि मेले में भारत की छाकी दिखाई जा रही है और इं किया था वास्तुकार्त थे हाला कि मेला दर्शक को इस बात की जानकारी मीडिया के दोवारा मिलनी चाहिए RGS Positive Media इस चीज को लेकर आ रहा है कि 3 नौवंबर 1972 को ततकालिन प्रधान मंत्री श्रिमति इंद्रा गांधी ने इस मेले का उधगाटन किया था जब 4 नौवंबर क वो अंतराष्टिय व्यपार मेला होने वाला था एशिया के नाम से और उसका उधगाटन श्रिमति इंद्रा गांधी जी ने उस समय किया था और तब से लेकर ये एक तालिसवा संस्क्रण जो है वो एक सफलता की तरफ अग्रसर है रोजाना हजारों की संख्या में लोग य क्योंकि आजादी का अमरित महोसों के दर्मियान ये मेला लगाया जा रहा है तो जोश कुछ और ही दुगना हो जाता है और लोग जो है वो बिलकुल खुशी-खुशी मेले में इंटर कर रहे हैं मेले में अब तक जितने दिन भी मेला हुआ 26 नवंबर को हम आपको दिखा रहे हैं तो लोगों के आने और जाने में जो सुविधा है वो बहुत ही प्रशावसन के द्वारा एक अच्छी सुविधा दी गई है और ये गुरूप के साथ आना अपने परिवार के साथ आना और हस्ते रहना ये मेले की रौनक में चार चांद लगा देता है पहली बार आए हैं लेकिन क्या उम्मीद लेकर आए हैं ये आर जेस पॉजिटिव मेडिया द्वारा इस मेले को वोलेंटरी सपोर्ट किया गया है ताकि हम भारत की जाकी को आजादी का अमरित महुत्सव के दर्मियान लोगों की भावनाओं को देश दुनिया तक पहुंचा सके पहल पूद सुकता है कि देखा नहीं है इसलिए हम इस मेले को देख लें ये मेला छूट न जाए और ये हर साल आती है जो भी आते हैं वो मेले से कुछ नकुछ याद के रूप में ले जाते हैं क्या बच्चे क्या बुजूर्ग और क्या युवा हर तरह के ये आयू वर्ग के लिए यहां पर खास होता है और यहां पर देखिए महिलाओं के लिए लेडिज इंट्री जो है वो अलग है और पुरुषों के लिए अलग है यानि सूवेवस्था सूवेवस्था का ख्याल प्रायुरिटी पर है एक तालिसवा भारती अंतराश्टिय व्यापार मेला नई वो चाहियां ले रहा है और अगले साल तो पूरा मेला परिशर खुल जाएगा जैसे ही आप इंटर करते हैं वैसे ही आपके सामान की चेकिंग होती है सुरक्षा ब्यवस्था कि दृष्टी से तो जैसे ही आप प्रवेश करते हैं प्रकति मेजान के गेट नमर दस से तो आ आपको 12A हॉल नजर आएगा ये गुड लिविंग स्टार अप्स निव यंग इंटर्प्रेनर्स मल्टी प्रोड़क्स टेक्स्टाइल होम फर्निशिंग गिफ्ट आइटम्स इस जीसका यहां पर भरमार है और लोग जाते हैं यहां साजेदार राज्य जो है इस मेले का ब जबूत है और लोकल टू गलोबल इसी थीम को लेकर मेला जो है यह एक तालिसवां भारती इंतराष्टिय व्यापार मेला लगाया जा रहा है जब मेले के अंदर आप जाते हैं तो नई-नई मशीनों को भी देखने का एक आउसर मिलता है और इसको जब उद्यमी उद्यमिता विकास को लेकर आते हैं तो उनके अंदर इस तरह की मशीनों के निर्मान की भावना भी जागती है और यहाँ पर फ्लोर मिल्स हैं अलग-अलग तरह के फ्लोर मिल्स हैं इन मशीनों के बारे में जानने का खरीदने का और अगर मैनुफेक्शरिंग करना चाहते हैं तो मैनुफेक्शरिंग करने के लिए भी इन मशीनों का ट्रेड करने के लिए भी एक अपरचुनिटी देत तो यहां पर आप देखें कि जिस तरह से यह मशीनों का प्रदर्शन हो रहा है मेले में वहां पर आपको कुछ उप्योगी चीजों की भी जानकारी दी जाती है तो मेला है और मेले में टेक्नोलोजी के साथ साथ नैने उत्पादों की जानकारी देने का ये हौल नमबर 12 ए जहां पर जितनी दूर तक नजर जाएगी आपको मेला ही मेला प्रोडक्ट ही प्रोडक्ट उत्पाद ही उत्पाद खाने पीने का आपके घरेली उपयोग का सामान मिलेंगे सर्दियों का सामान भी मिलेगा और बच्चों के सामान भी मिलेंगे टैडी वियर भी मिलेगा और यहां पर सौंदर ये प्रसाधन की भी भरमार है रोष्टेड नमकीन के शौकीन यहां आकर लजीज नमकीन का आनंद ले सकते हैं लेकिन जो छोटे छोटे उद्यमी हैं वो नएने उत्पाद लेकर भी आते हैं और प्रदर्शित करते हैं यह देखने का एक ही मंच पे एक ही छट के नीचे मौका मिल जाता है कहीं कहीं यह रेट वगरा भी डिस्प्ले पिये हुए हैं मेले में भीड बढ़ेगी 26 नमंबर के दिन की यह रिकॉर्डिंग हो रही है और 27 नमंबर को यह मेला संपन्न हो जाएगा काफी कुछ हम दिखाते रहे हैं दिखाते रहेंगे लेकिन याद रखिएगा 27 नमंबर को यह मेला संपन्न हो जाएगा और साड़े चार बजे ही ये मेला संपन्न होगा यानि 27 नॉवंबर को साड़े चार बजे ये मेला संपन्न हो जाएगा तो इसका जरूर ध्यान रखें और आप हॉल नंबर 12 अभी 12 एक के बारे में जानकारी दे रहे थे और Beauty and Cosmetic Jewelry Products के लिए 12 नंबर का हॉल में हम प्रवेश करते हैं Electronics, Electricals, घरे लूप, करण फुटवेर और IT इससे संबंदित है मेले की टाइमिंग्स आप नोट कर सकते है ये 7.30 बजे तक मेला चल रहा है लेकिन 27 नॉवंबर को आप देखिए कि 10 बजे से साड़े 4 बजे तक का ये मिला है तो हम 12 नंबर हॉल 12 और 12 ए में थोड़ा सा डिस्टेंस है इस बात को आप नोट कीजिएगा 12 के सामने आप देखेंगे तो आपको 11 नंबर हॉल मिलेगा यानि 11, 10, 9, 8 एक जगह पर है बगल में 7 नंबर है तो हम 12 नंबर हॉल में हैं कॉस्मेटिक के बहुत सारे उत्पाद बहुत सारे स्टॉल आपको नजर आएंगे महिलाओं के मनपसंद 12 नंबर का हॉल दिख रहा है शहनवाज हुसेन एक ब्रैंड नेम है और इनका भी स्टॉल यहाँ पर लगा हुआ है मुल्तानी सिंस 1938 इस तरह से लोग प्रचार के लिए भी यहाँ ज्वैलरी का सामान आप देख सकते हैं और ब्यूटी इंडिया का सामान आपको यहाँ नजर आ रहा है यह बहुत सारे महिलाओं के संदरे प्रसाधन का सामान यहाँ पर है और महिलाएं उत्सुकता वश जानकारी भी ले रही हैं और यह देखिए एक्जिबीटर बड़े जागरूख हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में दो शब्द बोलना चाहेंगे ब्यूटी इंडिया के बारे में बताएं सबसे ज़्यदा यहाँ पर डजना फिक्षिंग लिखती है और यहाँ पर एक क्रीम मॉसाजिंग क्रीम दे रहा है क्या अनुभाव रहा है इस मेले के दाएं नमबर वन है अच्छा चलिए बहुत अच्छी तो एक्जिबीटर जो है इस मेले से बड़े खुश है और खुश तो मुझे लगता है कि जो यहाँ पर मेला दर्शक हैं वो भी है क्योंकि यह मुस्कान बता रही है कि उनके मन पसंद और यहाँ डिमोंस्ट्रेशन जो हो रहा है यह अपने आप में खास चीज है क्योंकि डिमोंस्ट्रेशन से आपको पता चल जाएगा प्रोड़क्ट कैसा है और क्या रियक्शन कर रहा है वो भी पता चल जाएगा लेकिन यहां मेला लाने वाले लोग सर्टिफाइड चीजे चुकि कंपनिया ब्यूटी इंडिया जो है वो अच्छी चीजें लाती है तो बाजार और इस मेले में यही खासियत है पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो यह मेले में के दर्मियान भी दिखाई दे रहा है तो हम आगे बढ़ते हैं और यहां पर भी स्टॉल है यहां पर भी अलग तरह के स्टॉल है दर्द होता है उसका भी कुछ यहां पर इलाज करनी की बेवस्ता है यहां छूट के बारे में भी मेला में दिखाए जा रहा है 30% छूट यहां पर देखिए रोजा ने लिखा है buy two get one free तो marketing की strategy है यहां भी 30% छूट अब देखिए मेला 26 नमबर को तो यह छूट वाली जो competition है वो जारी हो चुकी है और लोग चाहते हैं कि मेले में हमारे उत्पाद ज्यादा से ज्यादा लोग ले जाएं घर में इस्तेमाल करें और फिर विश्वास करें यही स्लोगन जो है trade fair में दिखाई दे रहा है देख बीच में space है लोगों के खड़े रहने बैठने आप भी सकते हैं यहां पर मैट जो है बड़े खुबसूरत बिचाया हुआ है तो कोई परिशानी नहीं है और air conditions hall है तो पूरा भारत जब यहां ही कठा होता है तो कितना खुबसूरत लगता है अलग-अलग प्रदिशों के लोग आते हैं और यहां पर अलग-अलग तरह के उत्पाद को देखते हैं घड़ियों को दिखाना चाहेंगे यह रैंडॉम गैलरी यह आप देखिये घड़ियों की कितने प्रकार की घड़ियां है यह आपको एक बाजार में देखने को नहीं मिलेगा लेकिन designers घड़ियां है ना और मीटिंग एरिया भी है जहां बिजनस के बारे में आप बात कर सकते हैं लेकिन designers घड़ियों को देखने का यह मौका देता है 2400 रुपे की घड़ि एक special price में दिखाई गई है मैं glorify करके आपको दिखाना चाहूँगा यह 2400 रेट लिखा हुआ है और 799 की घड़िया है एक अलग प्रकार की आप यहां देखें 700 799 की नीचे घड़िया है 799 की नीचे की जितनी घड़िया है 799 की है तो बड़े उत्साह के साथ जो है लोग designer घड़ियों को देखते हैं यहां पे exhibitor भी खुश है और जो लोग हैं उनके चेहरे पे भी मुश मुश्कान है और देखें युवा वर्ग भी मुश्का रहे हैं और देखें वो फोटो भी खीच रहे हैं क्योंकि यह खुबसूरती जो है यह मेले को एक नया आयाम देती है और color sense अगर आपको है तो आप यहां देख सकते हैं कितना बड़ा stall है कितना बड़ा है इसकी लंबाई जो है आपको दिखाई दे रही होगी इतना बड़ा stall है बहुत बड़ा stall है सुप्रीम फरनीचर का भी वहां पे हैलियस का भी है आयूर का तो जवा भी नहीं है आयूर का stall तो बड़ा खुबसूरत डिजाइन से बनाया में तुलशी का पौधा है यहां तक है ये फ़झ में विक का पौधा है यह दूसी यह अपने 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 एस टॉल के जो भी मालिक हैं उनकी सकरात्मक सोच को दिखाता यह अपने बहुत कम देखने कुमिलता है। बहुत कम सेुद्ध हो रही है तो कितनी सकरात्मक सोच है और इसके चलते यहां के जो एक्जिबीटर है जो यहां स्टाफ है उनके चेहरे पे जो रंगत है उसका तो जबाब ही नहीं है कितने ये खुशियां जो है वो कहीं ने कहीं इसका जो डिजाइन करके और इसको प्रूफ जिन्होंने किया होगा क्योंकि हॉल के पास आते ही आयूर हॉल के पास आते ही यहां पे यह भी आयूर का है यह भी आयूर का है वहां पे ग्रामेन हेल्दी फूड हेल्दी लाइट यानि आयूर नकेवल सौंदर प्रसाधन के अलावा भी healthy food के में भी प्रवेश करते हैं तो anyway RDMK और India Private Limited यह लिखा हुआ है यहाँ पे तो हरी दर्शन हरी दर्शन आप जानते हैं पुजा सामगरी में brand name है यह हरी दर्शन का install है यानि बड़ी बड़ी कंपनियां भी यहाँ पर आने आने के लिए उत्सुक रहती है और एर कंडिशन्ट हॉल में आप आ रहे हैं 26 नवंबर को यह हम दिखा रहे हैं कि हरी दर्शन में लोग जो है जो पुजा की सामगरी होती है उसको लेने के लिए भीड लगी हुई है और यहाँ के जो exhibitor हैं यहाँ के जो कर्मचारी हैं वो एक विशेश विशेश जो है ठ्रेड कलर के ड्रेस में हैं इससे पहचान हो जाती है तो अब हम इतना कुछ दिखाने के बाद आल नमबर 12 और 12 ए से बाहर निकलते हैं और और भी जगह जाएंगे और जो आरजेस पॉजिटिव मीडिया हैं अरजेस मीडिया फेमिली हैं उन लोगों के भी रियक्शन्स हम चाहेंगे कि लिया जाए और यहाँ पर लिखा हुआ है बाई वन गेट वन फ्री यह मूनिस्टार का स्टॉल है यह हॉल नमबर 12 में जब भी आप आएं 12 मूनिस्टार का प्रोड़क्ट आपको एक के साथ एक फ्री यह मार्केटिव अब हम हॉल नमबर 12 यह से बाहर निकल गए हैं और वीडियो चुकि लंबी हो गई है यहाँ देखिए दिली फायर सर्विस की गाड़ी भी खड़ी है तो हॉल नमबर 12 से हम बाहर निकल आए हैं और स्टॉल पर प्रदर्शुकों स्टॉल को दिखाते दिखाते हम एक अलग गेट से निकल गए थे लेकिन हम एक बाहर दिखाना चाहेंगे कि हॉल नमबर 12 से हम निकले और अब हम इस वीडियो को यहाँ विराम देंगे समापन करेंगे वोकल फॉर लोकल लोकल टू ग्लोबल इसी थीम पर यह वार नमबर 12 में हम आपको दिखा रहे हैं ब्यूटी और कॉस्मेटिक जोलरी प्रोड़क्ट और एलेक्ट्रोनिक्स एलेक्टिकल्स उत्तर प्रदेश है 27 नमबर को यह मेला संपन्न हो जाएगा साढ़े चार बजे 27 नमबर को यह ध्यान रखिएगा वैसे साढ़े साथ बजे तक मेला है तो अब यहाँ पर RJS Positive Media की ओर से उदय मनना को अनुमती दीगे जय हिंद जय भारत